और एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे मैंने लिखा टू बाय वन ही लिखा, सपोज करो। अब हमारा कहां डिक्रीज होने का रीजन कब होगा, जब हमारा नीचे बढ़ जाए या घट जाए? बढ़ जाए, नीचे बढ़ जाए तो एक तो एग्जाम्पल बढ़ने का ले लिया मैंने, या मैं एक काम करता हूं इसको, इसको ले लेता हूं मैं टू बाय थ्री। मैंने क्या लिया टू बाय, यहां भी मैं प्लस कर रहा हूं, यहां भी प्लस कर रहा हूं। एग्जाम्पल नंबर टू, अभी मैं सबको एक टेबुलर फॉर्म में भी डालूंगा। अब बताओ प्लस होना है दोनों साइड, स्पीड में कहां से प्लस होगा, जब से ज्यादा फर्क, और नीचे अगर ज्यादा वेटेज बढ़ रहा है तो रेशो क्या होगा। यहां पे देखो, यहां पे क्या हो रहा था, ऊपर ज्यादा था तो ऊपर ज्यादा फर्क पड़ रहा था तो रेशो इंप्रूव। यहां पे क्या है, नीचे ज्यादा है और नीचे ज्यादा स्पीड में प्लस हो रहा है तो रेशो क्या हो जाएगा हमारा, डिक्रीज हो जाएगा। चलो example number three, example number three में मैं मान लेता हूं फोर बाई थ्री, ठीक है, ये सिंपल है। फोर बाई थ्री में अगर मैं माइनस करता हूं, <laughs> ये तो मैंने प्लस का एग्जाम्पल ले लिया तो इससे रेशो क्या होगा, डिक्रीज होगा, क्लियर हो गया। अगर मैं माइनस करूं तो सपोज करो माइनस का एग्जाम्पल लेते हैं फोर बाई, हाँ
वो थर्ड वाला कम नहीं हो रहा है, इधर इंक्रीज वाला
नीचे इंक्रीज हो रहा है ना, एक मिनट, ये इसकी बोल रहे हो आप, यहां माइनस किया हमने और यहां माइनस किया, ज्यादा तेजी से माइनस, हाँ ये सही तो है, इंक्रीज
कम हो रहा है, कम हो रहा है, एक माइनस
करके दिखाऊं एग्जाम्पल, ये रहा ऊपर सौ अपॉन में दो सौ था, रेशो क्या था,
सर ये तो कम हो रहा है ना,
मैंने कम का लिया था ज्यादा का लिया था, अच्छा हाँ एक मिनट, इसको मैं ऊपर फोर बाई थ्री कर देता हूं, है ना, अब ठीक है फोर बाई थ्री कर दिया, ठीक है।
ये तो कम ही तो हो रहा है।
और कम होने का यहां पे क्या होगा, मैं थ्री बाई फोर, ठीक है। यानी सिंपल सा लॉजिक अब ध्यान से देखना, मैं क्या बता रहा था कि जहां ज्यादा होगा वहां फर्क पड़ेगा। इस केस में क्या होगा, अगर माइनस करें तो ज्यादा स्पीड में कहां फर्क पड़ेगा, नीचे फर्क पड़ेगा, और नीचे फर्क पड़ने से हमारा नहीं, पहले ठीक था ये फोर बाई थ्री, एक सेकेंड रुक जाओ, एक सेकेंड रुक जाओ, एक बार देखना, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। मिस्टेक ये है कि ये वाला भी पॉइंट आपका डिक्रीज का ही है। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, एक मिनट एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ बस। दोबारा मैं स्टार्ट, पहले यहाँ से देखो, ये समझ में आ गया, ऊपर प्लस होगा तो ज्यादा प्लस होगा और नीचे प्लस होगा तो नीचे डिक्रीज होगा। अब केस नंबर टू मैं दोनों साथ में ले रहा हूं। मान लो आपका टू बाई थ्री है और यहां भी टू बाई थ्री है, ठीक है। मैंने बताया था जहां ज्यादा होगा वो ज्यादा का पॉइंट नहीं था, वो मैंने बाय मिस्टेक बता दिया। जहां पे कम होगा ना वहां ज्यादा फर्क पड़ने वाला है, कम वाले डिजिट पे। मैंने ज्यादा बोल दिया था पहले, कम वाले डिजिट पे अगर हम प्लस करेंगे तो इंपैक्ट वहां पे ज्यादा तेजी से आएगा, कम वाले डिजिट पे अगर हम माइनस करेंगे तो इंपैक्ट वहां ज्यादा तेजी से आने वाला है। एक एक एग्जाम्पल लेके भी मैं करूंगा, कंफ्यूज मत होना बिल्कुल। कम यहाँ है तो मैं क्या करता हूं, ज्यादा स्पीड में वहां फर्क पड़ेगा। मान लो मैं यहाँ प्लस करता हूं और यहाँ भी क्या कर रहा हूं प्लस, ठीक है। ये क्या है हमारा टू बाई थ्री, तो सपोज करो मेरे पास है 200 डिवाइडेड बाय 300, ठीक है ना। तो रेशियो क्या आया टू इस टू थ्री। अब मैंने चेंज करके क्या करा, प्लस करने जा रहा हूं मैं, तो ज्यादा कहां कम कहां है यहाँ पे, तो वहां स्पीडली फर्क पड़ेगा। मैंने मान लो सौ सौ रुपए दोनों में प्लस कर दिया, तो ये क्या हो जाएगा 300, इसका रेशियो क्या आ गया। अब कौन सा ज्यादा है, अगर आप पॉइंट में डिवाइड करते हो तो इसका आता है टू बाई थ्री, इसका आता है पॉइंट सिक्स सिक्स और थ्री बाई फोर, इसका आता है पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। यानी जहां कम होगा ना, मैंने ज्यादा बोल दिया था पहले बाय मिस्टेक, जहां पे कम होगा डिजिट वहां इंपैक्ट ज्यादा आएगा। तो प्लस हो रहा है, कम किधर है ऊपर, तो इंपैक्ट ज्यादा स्पीड में प्लस वाला पॉइंट कहां जाएगा, अपर साइड में जाएगा, तो रेशियो क्या होगा, बढ़ जाएगा। अब मैं माइनस की बात करता हूं, चलो जहां कम होगा ज्यादा इंपैक्ट वहां आएगा, कम कहां है तो ज्यादा स्पीड में माइनस कहां से होगा, ऊपर से होने वाला है। चलो इसका भी एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लेते हैं 200 डिवाइडेड बाई 300, तो आपका आया था टू इस टू थ्री, और मैं माइनस दोनों में 100 100 कर देता हूं, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा 100 डिवाइडेड बाय तो वन इस टू टू। तो देखो यहाँ इसका पॉइंट सिक्स सिक्स था और इसका क्या आ गया पॉइंट फाइव। तो इस केस में इसका आंसर क्या आएगा, डिक्रीज। पहले ये पॉइंट देखो, फिर मैं तीसरे एग्जांपल को लूँगा। अगर अपर में सिर्फ प्लस हो रहा है तो ऑब्वियस है कि इंप्रूव होना है, सिर्फ डाउन में डिनोमिनेटर में सिर्फ प्लस हो रहा है तो ऑब्वियस है कि हमारा डिक्रीज होगा। अगर आपका रेशो फ्रिक्शन में गिवन है, इस टू वन इक्वल नहीं है, तो जहाँ कम होगा ना वहाँ सबसे ज्यादा फर्क पड़ेगा। तो मेरे इस दोनों एग्जाम्पल में अपर में फर्क आ, कम है, तो यहाँ पे प्लस कर रहे हैं तो ऊपर सबसे ज्यादा प्लस होगा तो रेशो इंप्रूव हो गया। यहाँ पे ऊपर ज्यादा माइनस हो जाएगा तो रेशो क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। सेम देखो मैं यहाँ पे अब एक और चेंज करता हूं, केस नंबर थ्री, मान लो मेरा है थ्री बाई टू, रिवर्स कर दिया थ्री बाय, अब मान लो मैं यहाँ प्लस करता हूं, मैं अभी पूछ रहा हूं आपसे, यहां लिख नहीं रहा मैं, यहां प्लस यहां प्लस, चेंज सबसे ज्यादा कहां आएगा, नीचे। अगर नीचे चेंज आएगा, नीचे बढ़ेगा प्लस के टाइम में, तो रेशो क्या हो जाएगा, एक बार प्रूफ कर लेते हैं फिर से, 300 डिवाइडेड बाय 200, प्लस करते हैं 100 100 प्लस कर देते हैं हम, तो 100 यहां प्लस करेंगे 400 और नीचे प्लस करेंगे, पहले थ्री टू टू था, पहले क्या था थ्री बाई टू, अगर इसको मैं सॉल्व करूं पॉइंट में 1.5 और इसको,
One point
तो अगर मेरा नीचे था, मैंने क्या करा, प्लस किया है माइनस किया दोनों में, प्लस किया दोनों में, यानी अगर रेशो में मैं नहीं, मैंने इंक्रीज नहीं बोला, मैंने बोला जस्ट एग्जांपल ले रहा हूं, ठीक है। तो अगर देखो यहां दोनों साइड है, मैं प्लस का एग्जांपल लेता हूं, तो सबसे ज्यादा इंपैक्ट कहां पड़ेगा, जहां वैल्यू कम होगा, और यहां डिनोमिनेटर में कम है, और नीचे वैल्यू में क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, प्लस हो रहा है ज्यादा, तो नीचे अगर ज्यादा स्पीडली प्लस होगा तो इंपैक्ट क्या आएगा, रेशो घटता जाएगा। आपने स्टार्टिंग में बताया कि सर नीचे अगर आप ज्यादा डालोगे, आप नीचे डिनोमिनेटर में जितना अमाउंट ज्यादा रखोगे उससे आपका रेशो हमेशा क्या होगा, डिक्रीज होगा। तो सेम इंपैक्ट सबसे स्पीड में कहाँ पड़ेगा, जहां पे कम पॉइंट हो। तो यहाँ पे देखो आपका कम यहाँ है, तो डिनोमिनेटर बहुत तेजी से बढ़ रहा है, तो रेशो क्या हो जाएगा। लेकिन अगर मैं माइनस की बात करूं तो डिनोमिनेटर में सबसे तेजी माइनस कहां पे हो रहा है, डिनोमिनेटर में माइनस हो रहा है सबसे स्पीडली। अगर नीचे आपका सबसे स्पीडली माइनस हो रहा है तो रेशो क्या होगा, यानी अगर मैं सिंपल बोलूं तो डिनोमिनेटर में अगर आपका प्लस होता है स्पीडली तो रेशो क्या होता है, अगर डिनोमिनेटर में माइनस होता है स्पीडली तो रेशो क्या होता है। समझ में आया? तो ये आपके कितने केसेस हो गए, तीन केसेस इसके, तीन केसेस इसके, और इसमें सिर्फ एक ही है और इसके अलावा नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम एक बार और तब आ जाएगा आपके पास जब रेशो आपका इक्वल हो, जैसे वन इज टू वन, ठीक है, वन इज टू वन है, मान लो सौ डिवाइडेड बाय, मान लो यहाँ पे प्लस दस और यहाँ पे प्लस दस, क्या चेंज आएगा? नहीं आएगा। आप बोलोगे सर आपने तो बताया था प्लस होता है, तो वो तब वो रेशो ये वाले दोनों आपके काम आएंगे जब आपका रेशो फ्रिक्शन में हो, इज टू इक्वल ना हो। अगर हमारा रेशो इक्वल है तो ऊपर प्लस कर लो तब भी कोई चेंज नहीं, माइनस कर लो तब भी कोई चेंज नहीं होने वाला। तो इस टू वन वाले में ज्यादा से ज्यादा हमारा क्या होता है, चेंजेस नहीं होता। एक क्वेश्चन पूछा जाता है, आपने क्या करा, बोनस शेयर इशू किया है, तो बोनस शेयर क्या होता है? एक नॉर्मल शेयर कैपिटल। अब देखो मैं मेरा रेशो आप मुझे जवाब देना, काफी सारे अभी क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, ये नोट करोगे क्लियर हो जाएगा। मेरा मान लो 200 डिवाइडेड बाय 300 है या 200 डिवाइडेड बाय 100, ठीक है, two is to one ideal ratio रखा मैंने। मैंने क्या करा, शेयर इशू कर दिया पचास रुपए का, बताओ कहां फर्क आएगा? शेयर इशू करा, सिर्फ यहां फर्क आएगा। लाइबिलिटी में क्यों? शेयर कैपिटल क्या करंट लाइबिलिटी का पार्ट है, मैं सीआर से लेके चल रहा हूं इसको, ये भी ध्यान दो। समझ में आया? तो रेशो क्या होगा, बढ़ेगा। कौन सा वाला कॉन्सेप्ट लग गया? ये वाला। चलो मैंने क्या करा, बोनस शेयर इशू किया। बोनस शेयर क्या होता है?